POCSO एक्ट में बेल कैसे मिलती है और IPC और POCSO एक्ट में बेल का अधिकार, जानिए कोर्ट के अहम फैसले। इलाहाबाद हाईकोर्ट का एक लेटेस्ट जजमेंट आया है जो कि 13 सितंबर 2024 का है, जो कि IPC की धारा तीन सौ तिरसठ, तीन सौ छियासठ, तीन सौ छिहत्तर POCSO एक्ट की धारा तीन बटा चार के मामले में। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक महत्वपूर्ण केस के बारे में जिसमें आरोपी को IPC की धारा तीन सौ तिरसठ, तीन सौ छियासठ, तीन सौ छिहत्तर और POCSO एक्ट की धारा तीन बटा चार के तहत बेल दी गई। इस कोर्ट, इस केस में कोर्ट ने PresumptionOfInnocence और आर्टिकल 21 के आधार पर बेल का फैसला सुनाया है। आइए जानते हैं इसे पूरे डिटेल में, साथ ही साथ POCSO एक्ट में बेल कैसे मिलती है वो भी आज के वीडियो में है। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि केस में संक्षेप विवरण यानी कि है क्या केस। इस केस में जो आरोपी है उसने 19 साल की युवती को बहला फुसलाकर शादी करने के इरादे से अपने साथ ले गया। एफआईआर में आरोपी पर गंभीर आरोप लगाए गए थे, लेकिन आरोपी का दावा था कि उसे गलत तरीके से फंसाया गया। पीड़िता की जो उम्र का विवाद यानी कि राज्य सरकार के अनुसार पीड़िता की जो उम्र है वो 17 साल 4 महीने है और 21 दिन है, यानी वो नाबालिग थी। इस आधार पर राज्य ने बेल का विरोध किया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के एक महत्वपूर्ण फैसले में कहा गया कि सही उम्र का प्रमाण पत्र सिर्फ मैट्रिकुलेशन या नगर निगम द्वारा जारी दस्तावेजों से तय किया जा सकता है। आरोपी के पक्ष में ये तर्क है कि आरोपी के वकील कहना है पीड़िता ने अपनी मर्जी से शादी के लिए सहमति दी और वह बालिग थी। उन्होंने ये कहा कि आरोपी के कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है और वह 17 फरवरी 2024 से जेल में है। कोर्ट का जो फैसला था, कोर्ट ने यह माना कि इस केस में कोई भी विशेष परिस्थिति नहीं है जिसमें आरोपी को बेल से वंचित रखा जाए। कोर्ट ने आर्टिकल 21 और बेल एक नियम और जेल एक अपवाद के सिद्धांत को ध्यान में रखते हुए बेल देने का फैसला किया। बेल के लिए जो शर्तें थी, कोर्ट ने आरोपी की कुछ शर्तों के साथ बेल दी गई, जैसा कि आरोपी है वो सबूतों के साथ छेड़छाड़ नहीं करेगा, ट्रायल कोर्ट आरोपी के व्यक्तिगत रूप में पेश होना होगा, अगर आरोपी कोर्ट की शर्तों का उल्लंघन किया तो उसकी बेल रद्द की जा सकती है। तो दोस्तों, यह फैसला हमें बताता है कि भारतीय संविधान हर व्यक्ति की निष्पक्ष सुनवाई का अधिकार, जब तक किसी का दोष साबित नहीं होता तो उसे निर्दोष माना जाता। आर्टिकल 21 के तहत हर व्यक्ति जीवन स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त है। उम्मीद है आपको यह जानकारी उपयोग में लगी होगी। अगर हाँ तो वीडियो को जरूर लाइक करें। दूसरी चीज, POCSO एक्ट में बेल कैसे लें, ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा आता है। POCSO में यानी कि protection of child of sexual offence act में एक सख्त कानून है जो कि नाबालिगों के साथ यौन अपराध को रोकने के लिए बनाया गया है। इस एक्ट के तहत अपराधों को गैर जमानती नॉन बेलेबल माना जाता है, जिसका मतलब है कि आरोपी को बेल मिलना कठिन होता है। फिर भी कुछ परिस्थितियों में कोर्ट बेल दे सकती है। आइए समझते हैं POCSO एक्ट के तहत बेल को कैसे मिल सकती है। पहला जो मुद्दा होता है कि गंभीरता और प्रकृति के आधार पर POCSO एक्ट में अपराध की जो गंभीरता को देखते हुए बेल दी जा सकती है। अगर यह साबित हो जाए कि अपराध इतना गंभीर नहीं है जितना कि आरोपों में दिखाया गया, तो आरोपी को बेल मिलने में संभावना बढ़ जाती है। पीड़िता की जो उम्र पे विवाद, यानी कि बेल एक महत्वपूर्ण आधार पीड़िता की उम्र पर निर्भर करता है। अगर यह साबित हो जाए कि पीड़िता बालिग 18 साल से अधिक है तो आरोपी के पास बेल का दावा करने का मजबूत आधार हो सकता है। POCSO एक्ट में केवल नाबालिगों 18 साल से कम के लिए लागू होता है, इसलिए उस उम्र का प्रमाण पत्र बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तीसरा इंपॉर्टेंट चीज है कि जांच और सबूतों में विसंगति। यदि आरोपी यह साबित कर सके कि एफआईआर में दिए गए आरोप विसंगति हैं या पीड़िता का बयान धारा एक सौ चौंसठ सीआरपीसी के तहत आरोपी के पक्ष में है, तो कोर्ट आरोपी को बेल देने पर विचार कर सकती है। आरोपी की जो पृष्ठभूमि, यानी कि अगर आरोप को कोई आपराधिक इतिहास नहीं है, यानी कि उसकी कोई भी क्रिमिनल हिस्ट्री नहीं है, तो वह समाज के लिए एक सम्मानित व्यक्ति है, तो यह भी बेल मिलने का कारण हो सकता है। कोर्ट इस बात पर विचार करती है कि आरोपी बेल पर पालन करता है, उसे बेल मिल सकती है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के भी निर्देश। सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट ने कई मामलों में यह सिद्धांत दोहराया कि बेल एक नियम और जेल एक अपवाद। अगर कोई व्यक्ति विशेष परिस्थिति नहीं है, आरोपी को जेल में रखने के लिए आवश्यक बनाती हो, तो उसे बेल मिल सकती है। जैसा कि सत्येंद्र कुमार अंटी वर्सेस सीबीआई में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, बेल देने का उद्देश्य ट्रायल के लिए आरोपी को उपस्थिति सुनिश्चित करना, ना कि उसे सजा देना है। तो ओवरऑल जो कंक्लूजन निकला कि POCSO एक्ट के तहत बेल मिलना कठिन होता है, लेकिन क्योंकि यह कानून बच्चों की सुरक्षा के लिए बनाया गया। लेकिन अगर मामला कोई कानूनी आधार जैसे कि पीड़िता की उम्र पर विवाद या आरोपी के क्रिमिनल रिकॉर्ड ना हो, कोर्ट के सामने आता है तो आरोपी को बेल मिल सकती है। बेल के लिए कोर्ट आरोपी की स्थिति, सबूतों की ताकत और केस की परिस्थितियों को ध्यान में रखकर फैसला करती है। आशा करते हैं ये जजमेंट आपको समझ में आया होगा और ये जो आपने टॉपिक समझा POCSO एक्ट में बेल कैसे मिलती है वो आपने समझा होगा। कोई भी क्वेरी हो तो आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर में हमसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या किसी केस के रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो हमसे डायरेक्ट संपर्क भी कर सकते हैं। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।